अक्सर लोगों से सुना होगा कि शरीर में मेटाबॉलिज्म स्लो है। इसका लोग सीधा मतलब निकाल लेते हैं कि भोजन का पाचन सही से नहीं हो रहा है। हालाँकि इस पाचन का संबंध भोजन से जुड़ा तो है, लेकिन मेटाबॉलिज्म सिर्फ भोजन का पाचन नहीं है, बल्कि इसके बाद की रासायनिक प्रक्रिया है। मेटाबॉलिज्म शरीर में घटित ऐसी रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें भोजन से आवश्यक पोषक तत्व को अवशोषित कर इसे एनर्जी में बदलना होता है। यानी जब भोजन पचकर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट और मिनरल्स में बदल जाते हैं तो इन चीज़ों को एनर्जी में बदलकर शरीर में स्टोर करना, इससे एनर्जी को विभिन्न कामों में लगाना है। यदि हमें काम करना है तो हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कमजोरी या थकावट इस बात का संकेतक है कि हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म सही से काम नहीं कर रहा, जिससे हमारी ऊर्जा कम हो गई है। इस प्रकार सभी प्रकार की गतिविधियों के लिए मेटाबॉलिज्म की आवश्यकता होती है, इसीलिए प्रत्येक अंग कार्य करता है। हालांकि सवाल ये है कि मेटाबॉलिज्म को कैसे बढ़ाया जाए। चलिए जानते हैं। हेल्दी डाइट चुनें, क्योंकि आपके आहार में ऊर्जा अवशोषित और परिवर्तित हो जाएगी। आपको हेल्दी डाइट के हिस्से के रूप में अधिक प्रोटीन आधारित खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। इसके लिए ताज़े फल, मेवे, बीज, समुद्री भोजन, साबुत अनाज और अंडे का सेवन करें। यदि आप बहुत कम खाना खाएंगे तो आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाएगा और आवश्यक मिनरल्स को भी सपोर्ट नहीं करेगा। इसके अलावा बात करते हैं ब्रेकफास्ट की। अगर आप पूरे दिन ऊर्जावान रहना चाहते हैं तो सुबह का नाश्ता करना याद रखें। हेल्दी ब्रेकफास्ट के लिए अंकुरित साबुत अनाज का उपयोग करें। इसमें अनाज, मूंग और अन्य सामग्री को भिगोकर खाना चाहिए। वहीं बादाम और भीगे हुए सीड्स भी काफ़ी फायदेमंद साबित होंगे। यदि आप नाश्ता नहीं करते हैं तो आपको तीव्र मेटाबॉलिज्म का अनुभव नहीं होगा। मेटाबॉलिज्म को सही रखने के लिए कुछ मिनरल्स की बेहद ज़रूरत होती है, जैसे सेलेनियम और आयरन विशेष रूप से महत्वपूर्ण हैं। हालांकि ये दो अलग अलग खनिज हैं, लेकिन ये दोनों थायराइड ग्रंथियों द्वारा हार्मोन रिलीज में सहायता करते हैं। थायराइड हार्मोन के रिलीज में कमी के कारण मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है। इसलिए शरीर में कभी भी आयरन या सेलेनियम की कमी नहीं होनी चाहिए। इसके लिए फलीदार सब्जियां, सी फूड, सीड्स, बादाम आदि को डाइट में शामिल करना चाहिए। आगे बात करते हैं मिर्च की। हालांकि यह जानने में थोड़ा अजीब लग सकता है कि मिर्च पाउडर मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। मिर्च पाउडर में कैप्साइसिन रसायन होता है जो मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है। यह मिर्च में मौजूद कैलोरी को बर्न में सहायता करता है, यानी मिर्च वेट लॉस में भी मदद कर सकता है। कुछ अध्ययनों में रोजाना 6 से 10 मिलीग्राम मिर्च खाने के फायदे बताए गए हैं। कॉफ़ी में कैफीन नाम का रसायन पाया जाता है जो मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाता है। एक अध्ययन के मुताबिक कैफीन लिपिड यानी फैट के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने में मदद करता है।